नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। बिजली के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनेगा Bihar, सीएम नीतीश ने दिया सौगात। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एनटीपीसी के बरौनी थर्मल पावर स्टेशन में स्टेज टू के 500 मेगावाट क्षमता के यूनिट का लोकार्पण किया। इस अवसर पर केंद्रीय ऊर्जा मंत्री राजकुमार सिंह की अध्यक्षता में होने वाले कार्यक्रम में बिजली विभाग के कई अधिकारी मौजूद रहे। लोकार्पण के बाद सीएम नीतीश कुमार ने अपने संबोधन में ऊर्जा के क्षेत्र में देश भर में काम करने के लिए पीएम व ऊर्जा मंत्री के प्रति आभार व्यक्त किया। सीएम ने कहा कि ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने काफी अच्छा काम किया है। कुल 110 मेगावाट की दो इकाई जो बंद थी उसको शुरू कराने का काम किया है। आपको बता दें कि बाढ़ बिजली घर की क्षमता 3300 मेगावाट है। यहाँ स्टेज दो की दो यूनिटों में 1320 मेगावाट बिजली का उत्पादन मार्च से ही जारी है। स्टेज एक में 660 मेगावाट की तीन इकाइयां बननी है। इसकी पहली यूनिट का आज लोकार्पण हुआ है। बता दें कि इस बिजली घर की नींव केंद्रीय मंत्री के तौर पर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी से रखवाई थी। corona के खतरनाक नए वेरिएंट से Bihar को खतरा, स्वास्थ्य विभाग की एक अधिकारी विदेश से लौटी लेकिन नहीं करा रही है जांच। 108 लोग संवेदनशील देशों से आए। corona के नए खतरनाक वेरिएंट का खतरा Bihar पर मंडराने लगा है। केंद्र सरकार ने Bihar को जो जानकारी भेजी है उसके मुताबिक Bihar के 108 लोग उन देशों की यात्रा कर लौटे हैं जहां ये बेहद खतरनाक वेरिएंट पाया जा चुका है। सबसे गंभीर बात यह है कि केंद्र ने जिन 108 लोगों की सूची Bihar सरकार को साझा की है उसमें सूबे के स्वास्थ्य विभाग की एक बड़ी अधिकारी का भी नाम है, लेकिन महिला अधिकारी ने अपनी जांच कराने से ही साफ इनकार कर दिया है। दरअसल केंद्र सरकार ने Bihar सरकार को 108 लोगों की सूची भेजी है जिनसे corona के नए वेरिएंट का खतरा हो सकता है। ये वो लोग हैं जो हाल फिलहाल में ऐसे देशों की यात्रा से लौटे हैं जहां corona का नया वेरिएंट पाया जा चुका है। केंद्र सरकार ने ऐसे भी लोगों की तलाश कर उनकी जाँच कराने को कहा है। इसके लिए मुख्य सचिव से लेकर डीजीपी तक सतर्क किया गया है। Bihar में कई फर्जी शिक्षकों की नौकरी जानी तय, विभाग ने जारी किया आदेश। Bihar के kaimur जिला में विभिन्न नियोजन इकाइयों में हुई नियोजन प्रक्रिया में तथ्य छिपाकर शिक्षक बनने का मामला प्रकाश में आया है। मिली जानकारी के मुताबिक ऐसे पांच नियोजित शिक्षकों का जांच के दौरान चिन्हित किया गया है जिनकी नौकरी जानी लगभग तय है। बताया जा रहा है कि शिक्षा विभाग के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना ने पत्र लिखकर नियोजन इकाई से तत्काल उक्त शिक्षकों को हटाने तथा इस संबंध में आगे की कार्रवाई करने का निर्देश जारी किया है। दरअसल नियोजन की प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद एसटीटी।
व सीटीटी के कागजातों की डिजी लॉकर, सीडी व पेन ड्राइव के माध्यम से जांच की गई, जिसमें जिले के पांच शिक्षकों के द्वारा गलत तरीके से नियोजन करा लेने का मामला सामने आया है। जानकारी के मुताबिक अधौरा के कल्हुआ पंचायत में नियोजन के क्रम में उनासी अंक प्राप्त होते हुए अनुत्तीर्ण अनामिका का चयन कर लिया गया है। सदर अस्पताल में ब्लड बैंक की बड़ी लापरवाही, प्रसूता को चढ़ा दिया गया एचआईवी पॉजिटिव खून। Bihar शरीफ के सदर अस्पताल में ब्लड बैंक की बड़ी लापरवाही सामने आई है। प्रसूति महिला को एचआईवी पॉजिटिव ब्लड चढ़ाए जाने का मामला सामने आते ही स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के बीच हड़कंप मचा हुआ है। अस्पताल अधीक्षक ने ब्लड बैंक के टेक्नीशियन से स्पष्टीकरण मांगा है। वहीं सिविल सर्जन ने जांच के लिए तीन सदस्यीय जांच कमेटी का गठन भी किया है। गौरतलब है कि एचआईवी पॉजिटिव महिला प्रसव के लिए सदर अस्पताल आई थी। प्रसव के दौरान महिला को एक यूनिट ब्लड की जरूरत पड़ी। इसके लिए ब्लड बैंक से खून लिया गया। ब्लड बैंक से खून लेने के बदले पति ने एक यूनिट खून डोनेट किया था, जिसके बाद उसका खून ब्लड बैंक में रख दिया गया। ब्लड डोनेट करने से पहले इस शख्स ने खुद के एचआईवी पॉजिटिव होने की बात छुपा ली थी। एचआईवी पॉजिटिव खून को ब्लड बैंक में रखा गया और इसी खून को दूसरी महिला को चढ़ा दिया गया। Bihar का सबसे बड़ा शराब माफिया गिरफ्तार, बंगाल के रास्ते भेजता था खेप। इस वक्त एक बड़ी खबर Bihar के purnea से आ रही है, जहां Bihar Police ने बड़ी कार्रवाई करते हुए पश्चिम बंगाल के बड़े शराब माफिया मुर्शिद आलम को गिरफ्तार कर लिया है। मद्य निषेध यूनिट और purnea पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में उसे purnea से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि मुर्शिद आलम बंगाल से Bihar में शराब भेजने वाले सिंडिकेट का सबसे बड़ा तस्कर है। Bihar Police उसके पीछे दो साल से लगी थी। जानकारी के अनुसार आलम बंगाल से Bihar के कई जिलों में अंग्रेजी शराब के साथ नकली शराब और स्प्रिट की तस्करी करता था। मुर्शिद आलम पश्चिम बंगाल के उत्तरी दिनाजपुर जिला के करणदिघी थाना के दालकोला इलाके का रहने वाला है। लालू प्रसाद यादव की तबीयत बिगड़ी, दिल्ली के लिए रवाना हुई राबड़ी। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव आईसीयू में भर्ती हैं। जैसे इस बात की जानकारी पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी को मिली, राबड़ी देवी Patna एयरपोर्ट पर दिल्ली जाने के लिए पहुंच गई। दिल्ली रवाना होने से पहले राबड़ी देवी ने कहा कि लालू प्रसाद यादव की तबीयत ज्यादा खराब है। उनकी स्थिति को देखते हुए चिकित्सकों ने उन्हें आईसीयू में रखा है, इसीलिए उन्हें देखने के लिए वह दिल्ली जा रही है। लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव भी राबड़ी देवी के साथ एयरपोर्ट पर पहुंचे। राबड़ी देवी सुबह से ही दिल्ली जाने के लिए परेशान थी और दोपहर की फ्लाइट से राबड़ी देवी दिल्ली के लिए रवाना हो गई। दिल्ली जाने से पहले राबड़ी देवी ने Patna एयरपोर्ट पर पत्रकारों को लालू यादव की तबीयत का हाल बताया। राबड़ी देवी ने कहा कि फिलहाल डॉक्टरों की निगरानी में हैं और आईसीयू में भर्ती हैं, उनकी तबीयत अभी ठीक नहीं है।
दस कर्मचारियों पर गिरी गाज, ड्यूटी से गायब रहने पर डीएम ने मांगा स्पष्टीकरण। बिना सूचना के ड्यूटी से गायब रहने वाले दस पदाधिकारी व कर्मी पर गाज गिरी है। छठ महापर्व के दौरान ड्यूटी से गायब रहने वाले कर्मचारियों से डीएम योगेंद्र सिंह ने स्पष्टीकरण मांगा है। कार्य के प्रति लापरवाही मामले में डीएम ने इन कर्मियों से जवाब मांगा है। डीएम का कहना है कि इस तरह की मनमानी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। यदि इनकी तरफ से संतोषजनक जवाब नहीं मिलता है तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी। राजगीर एसडीओ ने इसकी जानकारी डीएम को दी थी, जिसके बाद डीएम ने ड्यूटी से गायब कर्मियों से स्पष्टीकरण मांगा है। एनआईटी Patna में इसरो का सेंटर हुआ स्थापित, प्रॉब्लम सॉल्विंग रिसर्च पर होगा काम। इसरो बेंगलुरु ने एनआईटी Patna में अपना research centre regional academic centre for space स्थापित किया है। स्पेस रिसर्च को लेकर बुधवार को एनआईटी Patna और Indian space research organisation Bengaluru के साथ एक एमओयू साइन हुआ है। एमओयू साइन करने के बाद सीबीपीओ इसरो के डायरेक्टर सुधीर कुमार एन ने कहा है कि एनआईटी Patna का बेहतर प्रदर्शन और एचएमआरडी की रैंकिंग की वजह से इस सेंटर को यहाँ स्थापित किया जा रहा है। पूरे जोन के रिसर्च प्रोजेक्ट अब एनआईटी Patna के माध्यम से पूरे किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि पूरे जोन में हमें एनआईटी Patna से बेहतर संस्थान कोई नहीं मिला। अब हमें रिसर्च के मामले में पुराने तरीके की सोच से आगे निकलकर प्रैक्टिकल तरीके से सोचना होगा, यानी प्रॉब्लम सॉल्विंग रिसर्च पर काम होगा। अब रिसर्च में भी इनोवेशन को लाना होगा, आउट ऑफ the box सोचना होगा। पूरी उम्मीद से एनआईटी Patna की भागीदारी अच्छी होगी। हमें आने वाली जनरेशन के लिए आज से ही नींव रखनी होगी, नहीं तो आने वाली जनरेशन हमें माफ नहीं करेगी। ठंड बढ़ते ही बच्चों में बढ़ा निमोनिया का कहर, डॉक्टर ने बताए बचने के उपाय। Bihar में ठंड की दस्तक देते ही बच्चों में निमोनिया का कहर देखने को मिल रहा है, जिसका ताजा उदाहरण सूबे के दूसरा सबसे बड़ा अस्पताल nalanda मेडिकल कॉलेज अस्पताल में देखने को मिल रहा है, जहां शिशु विभाग में निमोनिया से ग्रसित बच्चों की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। बीमारी के शिकार छोटे छोटे मासूम बच्चों का इलाज चल रहा है। इस बीमारी से पीड़ित कुछ बच्चे की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। वहीं इस इलाज के बाद बच्चे नॉर्मल हो रहे हैं। अस्पताल के अधीक्षक व शिशु विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर विनोद कुमार ने लोगों को सुझाव देते हुए बताया कि ठंड में बच्चों को गर्म कपड़े से ढककर रखें। मां अपने बच्चों को अपना दूध पिलाएं ताकि बच्चे को भरपूर पौष्टिक आहार मिल सके। गर्म पानी का प्रयोग करें। अगर बाहर का दूध देते हैं तो बोतल में ना देकर गिलास में दे। साथ ही मलेरिया से बचने के मच्छरदानी का प्रयोग करें। बच्चों को गीले कपड़े को जल्द बदले, तभी बच्चों को निमोनिया और डेंगू जैसे घातक बीमारी से बचाया जा सकता है। डाका डालकर मुख्यमंत्री बने नीतीश, लालू बोले पचहत्तर विधायक है, सरकार बनाकर रहेंगे। विधानसभा उपचुनाव में राष्ट्रीय जनता दल को भले ही दोनों सीटों पर हार का सामना करना पड़ा हो, लेकिन आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के तेवर नरम नहीं पड़े हैं। आज पार्टी कार्यालय में चार साल बाद पहुंचे लालू यादव ने ऐलान कर दिया है कि Bihar में उनकी पार्टी सरकार बनाकर रहेगी। दरअसल लालू प्रसाद यादव पार्टी कार्यालय में बनाए गए नए लाइटिंग का उद्घाटन करने पहुंचे थे। इसके बाद कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को एकजुट होकर एनडीए के खिलाफ खड़ा रहने के लिए कहा। लालू यादव ने कहा कि आज देश का आम आदमी केंद्र सरकार की गलत नीतियों की वजह से परेशान है। लोग महंगाई की मार झेल रहे हैं और Bihar में सुशासन के नाम पर केवल भ्रष्टाचार हो रहा है। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।